हेलो फ्रेंड्स, Knowledge मंडली में आप सभी का स्वागत है। आपकी तैयारी को लगातार और अनवरत जारी रखते हुए कार्यालय प्रक्रिया यानी कि OFFICE PROCEDURE पर आधारित क्वेश्चन सीरीज 20 आज हम करने वाले हैं। और OFFICE PROCEDURE के क्वेश्चंस हैं, पुरानी परीक्षा में भर भर के पूछे गए थे, अभी भी आगे आने वाली परीक्षा में ये क्वेश्चंस हैं पूछे जाएंगे, जैसे कि LDC, UDC, OS, ASO, SO, finance officer, vice principal, principal, AC, DC, in KVS, NVS, EMRS, UPSC, SSC and other departmental examinations. साथियों, OFFICE PROCEDURE पर एक सक्सेसफुल सीरीज मैंने आपको चैनल पर अवेलेबल करवा दी और ये क्वेश्चंस है बवंडर प्लान के तहत आपके लिए अवेलेबल करवाए जा रहे हैं, यानी कि आपके सिलेबस का कोई भी पार्ट है वो छूटने वाला नहीं है, जिसमें सर्विस रूल्स है, इसके साथ में ही एकेडमिक पार्ट और पेपर का जनरल पार्ट भी बवंडर प्लान के तहत चैनल पर अवेलेबल करवाया है। अगर आपने बवंडर प्लान के वीडियो नहीं देखे हैं तो जरूर देखिए और अपनी सफलता को एक नई दिशा दीजिए। OFFICE PROCEDURE में हम अभी कर रहे हैं ऑफिस मैनेजमेंट एंड digitization यानी कि ई ऑफिस पर आधारित क्वेश्चन सीरीज आज हम करने वाले हैं। तो चलिए साथियों शुरू करते हैं MCQs on office management and digitization part 20 का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। 381, once the digital document is uploaded to e office what security is in place. एक बार डिजिटल दस्तावेज ई ऑफिस पर अपलोड हो जाने के बाद में कौन सी सुरक्षा लागू हो जाएगी? साथियों, ई ऑफिस में कौन से तरीके से डिजिटाइजेशन करते हैं, स्कैनिंग कैसे करते हैं, क्या रूल हैं, कौन से फोल्डर में रखेंगे, इससे पहले वाले वीडियो जो है हम चर्चा कर चुके हैं। यहाँ पर आपने डिजिटल डॉक्यूमेंट है वो ई ऑफिस पर अपलोड कर दिए हैं, तो अब सिक्योरिटी किस प्रकार की लागू होनी चाहिए? ऑप्शन हमारे हो जाएंगे e office security, storage security, meta data security और स्कैनिंग सिक्योरिटी। तो किस प्रकार की सिक्योरिटी आप लागू करेंगे एक बार डिजिटल दस्तावेज ई ऑफिस पर अपलोड हो जाने के बाद में कौन सी सुरक्षा प्रक्रिया लागू हो जाएगी? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा e office security. E office यानी कि इलेक्ट्रॉनिक सुरक्षा है वो लागू करनी होगी किसमें? ई ऑफिस के जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में अपलोड हो चुके हैं, सॉफ्ट फॉर्म में, तो वहां पर उनको सुरक्षित करने के लिए ई ऑफिस सिक्योरिटी है वो लागू हो जाएगी। सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं 382, What will be required for the security of the digitized document that are kept at temporary locations and awaiting migration to e-office? अस्थायी स्थानों पर रखे गए और ई ऑफिस में माइग्रेशन की प्रतीक्षा कर रहे डिजिटल दस्तावेजों की सुरक्षा के लिए क्या आवश्यक होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मतलब कि फिजिकल डॉक्यूमेंट है, फिजिकल फाइल है, उनकी स्कैनिंग होती है और स्कैनिंग होने के बाद में उनको अपलोड करना होता है।
तो आपने स्कैन करके और डॉक्यूमेंट है सॉफ्ट कॉपी तैयार कर ली है, उसको ई ऑफिस तक ले जाने से पहले जो इंतजार होता है, ई ऑफिस में अपलोड करने से पहले जो सॉफ्ट कॉपी होती है उनको माइग्रेशन के लिए वो प्रतीक्षा कर रहे हैं, तो आप सुरक्षा किस प्रकार की करेंगे, उनको कैसे सिक्योर रखेंगे? Develop system and procedure for security, use antivirus software, develop meta data guidelines और अडॉप्ट स्कैनिंग सिक्योरिटी। अस्थायी स्थानों पर रखे गए जो कि अभी अस्थायी है, फिजिकल फाइल से स्कैनिंग करके आपने टेम्परेरी रखे हुए, उनको ई ऑफिस में माइग्रेशन करना है तो इस पीरियड में उनकी सुरक्षा कैसे करेंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, develop system and procedure for security. इस प्रकार का सिस्टम आपको डेवलप करना होगा, प्रोसीजर डेवलप करना होगा, जिससे कि उनको अस्थायी स्थान से और ई ऑफिस तक ले जाने में, माइग्रेशन करने में किसी भी प्रकार का डाटा चोरी नहीं हो, किसी भी तरीके से कोई सिक्योरिटी फेलियर है वो नहीं हो। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सिस्टम डेवलप करना होगा और प्रोसीजर अडॉप्ट करना होगा। किसके लिए? सुरक्षा तंत्र डेवलप करना होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, develop system and procedures for security. Office procedure का अगला सवाल हमारा है 383। In what type of digitization can a mechanism be used to manage access to information and provide an auditing of system access and modification? सूचना तक पहुंच को प्रबंधित करने और सिस्टम एक्सेस और संशोधन का लेखा जोखा प्रदान करने के लिए किस प्रकार के डिजिटलीकरण में एक तंत्र का उपयोग किया जा सकता है? मतलब कि यहाँ पर आपको प्रबंधित करना होगा सूचना तक पहुंच के लिए और साथ में सिस्टम एक्सेस और संशोधन का लेखा जोखा यानी कि ऑडिटिंग सिस्टम आपको डेवलप करना होगा एक्सेस के लिए, साथ में मॉडिफिकेशन के लिए। तो किस प्रकार का डिजिटलीकरण तंत्र आपको अपनाना होगा? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे for large digitization programs that may be widely distributed throughout an organization, और बी ऑप्शन हो जाएगा where several staff need to add to and modified the collection of digitized records. C option हमारा है both A and B, D neither A nor B. तो सूचना तक पहुंच को प्रबंधित करने और सिस्टम एक्सेस और संशोधन का लेखा जोखा प्रदान करने के लिए किस प्रकार के डिजिटलीकरण में एक तंत्र का उपयोग किया जा सकता है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा। ये दोनों तरीके अपनाए जाएंगे, ये सिस्टम आपको अपनाना होगा for large digitization programs that may be widely distributed throughout an organization. ये प्रोग्राम डेवलप करने होंगे, साथ में ही where several staff need to add to and modify the collection of digitized records, ये दोनों चीजें हैं वो आपको तंत्र में उपयोग करनी होंगी। Move to question number 84, What type of security system can be used in a small scale digitizing implementation by a single operator? एकल ऑपरेटर द्वारा छोटे पैमाने पर डिजिटाइजिंग कार्यान्वयन में किस प्रकार की सुरक्षा प्रणाली का उपयोग किया जा सकता है? Systems and procedures security, password protected system, meta data security, scanning security. What type of security system can be used in a small scale digitizing implementation by a single operator? एकल ऑपरेटर द्वारा छोटे पैमाने पर डिजिटाइजिंग कार्यान्वयन में किस प्रकार की सुरक्षा प्रणाली का उपयोग किया जाएगा? मतलब कि सिंगल ऑपरेटर है और छोटे पैमाने पर आप डिजिटाइजिंग कार्यक्रम चला रहे हैं तो उसकी सुरक्षा कैसे करेंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम आपको डेवलप करना होगा। एकल ऑपरेटर है तो पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम आपको डेवलप करना होगा। साथियों ध्यान देना है कि एकल ऑपरेटर है वो पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम बना सकता है, परंतु ई ऑफिस में बहुत बड़ा अगर ऑर्गेनाइजेशन है और उस ऑर्गेनाइजेशन में किसी ई ऑफिस के डॉक्यूमेंट को पासवर्ड दे दिया तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। दूसरा आदमी है, दूसरा कर्मचारी है, उसको एक्सेस नहीं कर सकता। तो एकल ऑपरेटर है तो पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम यूज किया जा सकता है, परंतु बहुत सारे लोग हैं, मल्टीपल ऑपरेटर हैं, तो वहां पर अलग तरीके की सिक्योरिटी आपको डेवलप करनी होगी। यहाँ सही उत्तर हो जाएगा पासवर्ड प्रोटेक्टेड सिस्टम आप डेवलप कर सकते हैं अगर एकल ऑपरेटर है और छोटे पैमाने पर डिजिटाइजिंग कार्यक्रम चला रहा है। सही उत्तर हो जाएगा हमारा बी हो जाएगा। अगला सवाल देख लेते हैं 385, What can be done to avoid threats while migrating digital documents to e office? Digital दस्तावेजों को ई ऑफिस में माइग्रेट करते समय खतरों से बचने के लिए क्या किया जा सकता है? मतलब कि डिजिटल डॉक्यूमेंट आपने तैयार किए हैं, फिजिकल फाइल है, उनकी स्कैनिंग करी है और उनको फोल्डर में रख लिया है और अब इनको अपलोड करना है, ई ऑफिस में माइग्रेट करना है, तो इसके बीच में जो भी खतरे आ सकते हैं, माइग्रेशन में जो थ्रेट्स हो सकते हैं, उन खतरों से आप कैसे बच सकते हैं? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे using the built in security features of the operating system, systems and procedures security, meta data security, storage security. तो किस प्रकार की सिक्योरिटी है वो अपना सकते हैं आप खतरों से बचने के लिए। डिजिटल दस्तावेज को ई ऑफिस में माइग्रेट करते समय जो भी थ्रेट्स हो सकते हैं उनको कैसे बचा जा सकता है? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ये हो जाएगा using the built in security features of the operating system. मतलब कि ऑपरेटिंग सिस्टम में पहले से ही सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं, इनबिल्ट सिक्योरिटी फीचर्स होते हैं, उनसे बचा जा सकता है, थ्रेट्स से बचा जा सकता है। आप सिक्योरिटी फीचर्स हैं, inbuilt security features operating system के उपयोग कर सकते हैं, जिससे कि डिजिटल दस्तावेज को ई ऑफिस तक आप पहुंचा सकते हैं। सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा using the built in security features of the operating system.
अगला सवाल देख लेते हैं 386 सिक्योरिटी गाइडलाइंस, मतलब कि डिजिटल डाटा को आप कैसे सिक्योर कर सकते हैं, ई ऑफिस को कैसे सिक्योर कर सकते हैं, तो इसके लिए सिक्योरिटी गाइडलाइंस हैं वो बताए गए हैं। कौन कौन से पॉइंट ठीक हो जाएंगे? सबसे पहला है safe custody and handling of the original paper files and documents need to be ensured. Responsibility of the documents need to be allocated at the time of document collection is done. और थर्ड है access control should be applied and maintained within a file management system. This includes specifying who can read or alter a document, preventing copying or printing or setting an expiration date. उपर्युक्त सुरक्षा दिशा निर्देश में से कौन-कौन से सही हो जाएंगे? First and third, first second and third, first and second, second and third. तो सिक्योरिटी गाइडलाइंस में से कौन-कौन से पॉइंट हैं, दिशा निर्देश हैं, वो ठीक हो जाएंगे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड, तीनों पॉइंट हैं वो ठीक हो जाएंगे। सबसे पहले क्या करना है, safe custody and handling of the original paper files and documents need to be ensured. मतलब कि फाइलें हैं बहुत बड़ी होती हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में फाइल होती हैं, फिजिकल फाइलें हैं, उनको शिफ्ट करना होता है, स्कैनिंग के लिए ले जाना होता है, तो आपको सेफ कस्टडी में उनको हैंड ओवर करना होगा, किसी भी पर्सन को देना होगा, किसी भी ऑफिशियल को देना होगा, जिससे कि वो डॉक्यूमेंट है इधर उधर नहीं हो जाए, पूरे राजकार्य है वो डिस्टर्ब हो जाएगा अगर एक भी फाइल खो गई। तो सेफ कस्टडी और हैंडलिंग है उसके लिए ओरिजिनल पेपर के लिए आपको किसी को रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी होगी, उनकी सेफ कस्टडी और हैंडलिंग है वो इंश्योर करना होगा। इसके साथ में ही सेकंड पॉइंट में बताया गया है responsibility of the documents need to be allocated at the time of document collection is done. जब भी फिजिकल फाइलें हैं वो ली जा रही हैं, कलेक्ट की जा रही हैं ई ऑफिस के लिए, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी, प्रत्येक डॉक्यूमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी अलोकेट की जाएगी, जिससे कि वो इधर उधर ना हो जाए, कहीं गायब ना हो जाए। और तीसरा पॉइंट है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बताया गया है, access control should be applied and maintained within a file management system. मतलब कि कौन उसको एक्सेस कर सकता है, जो फाइलें लेकर के आ रहे हैं तो उनको कौन देख सकता है, कौन मेंटेन कर सकता है, ये भी मैनेज करना होगा। This includes specifying who can read और अल्टर ए डॉक्यूमेंट। कोई फाइल लेकर के आए हैं तो उसको कौन पढ़ सकता है और कौन उसमें बदलाव कर सकता है डिजिटाइजेशन के लिए। प्रिवेंटिंग कॉपिंग और प्रिंटिंग, कोई फाइल लेके आया और बीच में ही उसकी कॉपी कर ली या प्रिंट करके और उसको पब्लिक में ले आए, पब्लिक डोमेन में ले आए, मतलब लीकेज हो गया कागज का, तो ये भी रोकना होगा। और सेटिंग एंड एक्सपिरेशन डेट, मतलब कि उसकी एक्सपायरी डेट भी निर्धारित करनी होगी। तो ये सब चीजें हैं सिक्योरिटी गाइडलाइंस में आ जाएंगी डिजिटाइजेशन के लिए, ई ऑफिस बनाने के लिए।
सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड। अगला सवाल देख लेते हैं 387। The training on how to convert physical files into electronic files and its transfer to e-office needs to be emphasized on the need to adhere to the following factors. भौतिक फाइलों को इलेक्ट्रॉनिक फाइलों में कैसे परिवर्तित किया जाए और इसे ई ऑफिस में कैसे स्थानांतरित किया जाए, इस पर प्रशिक्षण में निम्नलिखित कारकों का पालन करने की आवश्यकता पर जोर दिया जाना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर बताया गया है कि भौतिक फाइलों को इलेक्ट्रॉनिक फाइल में आप परिवर्तित कर रहे हैं और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में मतलब कि सॉफ्ट कॉपी आपकी तैयार हो गई है तो उसको ई ऑफिस में आपको क्या करना होगा, शिफ्ट करना होगा। ये सब प्रक्रिया के लिए आपको प्रशिक्षण की जरूरत होगी, वहां पर ट्रेनिंग दिया जाएगा ऑफिशियल्स को। इसमें ट्रेनिंग देते समय आप कौन-कौन से कारकों को ध्यान में रखेंगे, कौन-कौन सी चीजों पर आप गौर करेंगे ट्रेनिंग के समय, हमारे ऑप्शन हो जाएंगे scanning guidelines, storage formats, security और डी ऑप्शन हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। सही उत्तर हो जाएगा हमारा D, all of the above. Scanning guidelines मतलब कि स्कैन कैसे करना है, फिजिकल फाइल को आप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, सॉफ्ट फॉर्म में ले जा रहे हैं तो फिजिकल फाइल से और सॉफ्ट फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, स्कैनिंग करेंगे और स्कैनिंग करने के लिए क्या तरीका होगा, ये सब चीजें हम वीडियो में पहले चर्चा कर चुके हैं, आप जरूर देखिए। स्टोरेज फॉर्मेट किस तरीके से स्टोर करना होगा, कोई फाइल है उसको कहाँ पर स्टोर करके रखना है, बहुत सारी सॉफ्ट कॉपी या स्कैनिंग होके रखी है तो कहाँ रखना है, फिजिकल फाइल को कैसे नेमिंग करेंगे और सॉफ्ट कॉपी को कैसे नेमिंग करेंगे, नोमेनक्लेचर भी होना चाहिए, स्टोरेज फॉर्मेट है वो होना चाहिए। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है सिक्योरिटी, मतलब कि डॉक्यूमेंट है कहीं पर लीक ना हो जाए, कहीं पब्लिक डोमेन में ना चले जाए या कोई दूसरे देश में ना चले जाए, तो उनकी सिक्योरिटी है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगी। तो सिक्योरिटी के बारे में हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं। सभी पॉइंट हैं ट्रेनिंग में रखे जाने चाहिए, इन पर गौर किया जाना चाहिए जिससे कि फिजिकल फाइलों को इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में यानी कि ई ऑफिस में कन्वर्ट किया जा सके। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा, all of the above. Move to question number 388, guidelines for migration process. तो माइग्रेशन किस तरीके से किया जाएगा, कौन कौन से पॉइंट हो जाएंगे। स्टेप फर्स्ट में हो जाएगा create main folder with the name of the folder same as that of the physical file in the local system. Second point है create sub folders inside the main folder for notes, receipts, issues and references. और थर्ड स्टेप हो जाएगा all files active, closed, legacy are scanned along with their respective notes, receipts, issues, references and stored in separate folder और सब फोल्डर्स।
प्रवासन प्रक्रिया के लिए दिशा निर्देश के लिए कौन कौन से पॉइंट ठीक हो जाएंगे? First and third, first second and third, first and second, second and third. सही उत्तर हमारा हो जाएगा B, first second and third, तीनों स्टेप ठीक हो जाएंगे। स्टेप फर्स्ट में क्या बताया गया है? Create main folder with the name of the folder same as that of the physical file in the local system. तो आप स्कैनिंग कर रहे हैं तो जो फिजिकल फाइल का फोल्डर नेम है वही क्या रखना होगा, सॉफ्ट कॉपी में स्कैन्ड कॉपी का फोल्डर रखना होगा। इससे क्या होता है कि जो फाइल है वो आपको फिजिकल फॉर्म में देखनी है तो उसका पता लग जाएगा। तो सॉफ्ट कॉपी का फोल्डर नेम है वो सेम रखना होगा। इसके साथ में सेकंड पॉइंट बताया गया है, create sub folders inside the main folder for notes. कोई भी फाइल के कोई नोट है या रिसिप्ट्स है, इश्यूज है, रेफरेंसेज है, तो उनके लिए उसी फाइल के अंदर क्या करना होगा, सब फोल्डर बनाने होंगे। और तीसरा पॉइंट है all files active, closed and legacy. तीनों प्रकार की फाइल्स है, are scanned along with their respective notes, receipts, issues, references and stored in separate folders, sub folders. तो ये सब चीजें हैं सेपरेट फोल्डर में आपको स्टोर करके रखनी होंगी। तो तीनों पॉइंट है वो माइग्रेशन प्रोसेस के लिए ठीक हो जाएंगे। आप फिजिकल फाइल को कैसे स्कैन करेंगे और उनको शिफ्ट करना है, माइग्रेट करना है ई ऑफिस में, तीनों स्टेप अपनाने होंगे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा, first second third all are correct. Office procedure का नया सवाल देख लेते हैं 389। What is depicted in the given diagram for integration with e office? E office के साथ एकीकरण के लिए दिए गए चित्र में क्या दिखाया गया है? तो यहाँ पर चित्र आपको दिखा दिया गया है। यहाँ बताया गया है file folder, notes, receipts, issues, references. तो यहाँ बता रहे हैं, ऑप्शन हम देख लेते हैं डायग्राम के अनुसार folder structure for storing the scan notes, receipts, issues and references. D option हो जाएगा ऑल the above. E office के साथ एकीकरण के लिए यानी कि इंटीग्रेशन करना है, ई ऑफिस बनाना है, तो चित्र में दिखाया गया है, क्या बताया गया है वो हमें पता लगाना है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा। File folder structure for storing the scanned notes. तो स्कैन नोट्स आपको तैयार करने हैं तो फाइल फोल्डर तैयार करना होगा। उसके बाद में इससे पहले वाले क्वेश्चन में बताया था कि एक फाइल फोल्डर बनाया जाएगा, फिजिकल फाइल होती है, फिजिकल फाइल के सेम नंबर है, सेम नाम है, यहाँ पर दिया जाएगा। सॉफ्ट कॉपी में फाइल फोल्डर नाम दिया जाएगा। इसके बाद में इसके अंदर जितने भी नोट्स है, रिसिप्ट्स है, इश्यूज है, रेफरेंसेज है, उनके लिए क्या करना होगा, सब फोल्डर बनाया जाएगा, यहाँ पर सब फोल्डर तैयार किया जाएगा। तो ये सभी क्या है, सब फोल्डर है। और ये डायग्राम में क्या बताया गया है, ई ऑफिस में किस तरीके से स्टोर किया जाएगा, कैसे इंटीग्रेट किया जाएगा, ये बताया गया है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा, all of the above. Move to question number 390।
Find physical file number where users create main folder with their respective sub folders as depicted in the table. तो यहाँ पर मैं आपको एक टेबल दिखा रहा हूँ। भौतिक फाइल संख्या खोजे जहाँ उपयोगकर्ता तालिका में दिखाए अनुसार अपने संबंधित उप फोल्डरों के साथ मुख्य फोल्डर बनाते हैं। यहाँ एक टेबल बनाई गई है, टेबल में बताया गया है मेन फोल्डर नेम है, इसके बाद में सब फोल्डर नेम्स दिए गए हैं। मेन फोल्डर का नाम दिया गया है A dash two one zero zero one और ब्रैकेट में three underscore five underscore two thousand eight underscore D F G. इसके बाद में यहाँ पर बताया गया है, इंस्ट्रक्शन बताया गया है, name of the folder should be same as that of the physical file number following certain conventions. तो कुछ बातें बताई गई है, वो पता होना चाहिए कौन से कन्वेंशन होते हैं, ये भी हम इससे पहले वाले वीडियोज में चर्चा कर चुके हैं। सब फोल्डर नेम्स कैसे देंगे, फॉर नोट्स के लिए अलग बनाएंगे, नोट्स फोल्डर बनाएंगे, रिसिप्ट्स के लिए रिसिप्ट फोल्डर बनाएंगे, इश्यूज के लिए इश्यू फोल्डर बनाएंगे और रेफरेंसेज के लिए रेफरेंस फोल्डर बनाएंगे, सब फोल्डर बनाएंगे। तो इनको आप भौतिक फाइल संख्या पता लगानी है। ये आपको ई ऑफिस का या सॉफ्ट कॉपी का फोल्डर नेम दिया गया है, इसका फिजिकल फाइल नंबर आपको पता लगाना है। हम ऑप्शन देख लेते हैं, A dash two one zero zero one bracket three slash five slash two thousand eight slash D F G. इसके बाद में A dash two one zero zero one bracket three underscore five underscore two thousand eight underscore D F G और सी में बताया गया है A dash two one zero zero one bracket three slash five slash two thousand eight slash E file और डी ऑप्शन हो जाएगा A dash two one zero zero one bracket three slash five slash two thousand eight slash digital. Table से आपको भौतिक फाइल संख्या खोजनी है, कैसे पता लगाएंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि भौतिक फाइल का नंबर इस प्रकार से है, A dash two one zero zero one bracket में थ्री है स्लैश फाइव है स्लैश टू थाउजेंड एट और स्लैश डी एफ जी दिया गया है। तो अगर आप इस फिजिकल फाइल को सॉफ्ट कॉपी बनाना है, सॉफ्ट कॉपी में स्कैनिंग करनी है, तो यहाँ कुछ कन्वेंशन बदल जाएंगे। A dash two one zero zero one और ब्रैकेट में थ्री आ जाएगा, तो मेन फाइल तो यही हो जाएगा। फिर आप स्लैश की बजाय क्या लगाएंगे, अंडर स्कोर लगाएंगे, फाइव लगाएंगे, फिर अंडर स्कोर टू थाउजेंड एट में ये फाइल बनी थी ये लगाएंगे, उसके बाद में अंडर स्कोर डी एफ जी बनाएंगे। तो मेन फाइल फोल्डर है उसको पता लगा सकते हैं किसके आधार पर, स्कैंड फोल्डर से या सॉफ्ट कॉपी के फोल्डर से। इसके साथ में अगर मेन फोल्डर दिया है, फिजिकल फाइल नंबर दिया है, तो आप क्या कर सकते हैं, डिजिटल फोल्डर को खोज सकते हैं, सब फोल्डर को खोज सकते हैं। इस तरीके से आप फाइल खोज सकते हैं ई ऑफिस में।
सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा। साथियों क्वेश्चन पसंद आ रहे हैं तो लाइक बटन दबाइए। नया सवाल देख लेते हैं 391। In which format all the notes, correspondences, receipt, issues, references are scanned and saved in the scanning process as shown below. तरीके यहाँ पर बताए गए हैं, नोट्स हैं, करस्पॉन्डेंस है, रिसिप्ट है, इश्यूज है, रेफरेंसेज हैं, उनको स्कैन करना है और सेव करना है। तो कौन सा प्रोसेस आप स्कैनिंग का अपनाएंगे? स्कैनिंग का पहला पॉइंट देख लेते हैं, notes are scanned into a single PDF if possible, otherwise notes can be scanned one by one. और सेकंड है करस्पॉन्डेंसेज, रिसिप्ट और issues should be scanned one at a time as a single PDF. और थर्ड है references should be scanned one at a time as a single PDF. और फोर्थ पॉइंट है issues should be scanned one at a time as a single PDF. किस प्रारूप में सभी नोट्स, पत्राचार, रसीदें और मुद्दे संदर्भ स्कैन किए जाते हैं और स्कैनिंग प्रक्रिया में सहेजे जाते हैं जैसा कि ऊपर दिखाया गया है। तो कौन-कौन से तरीके स्कैनिंग के हो जाएंगे? जो फॉर्मेट बताए गए हैं, सभी नोट्स हैं, करस्पॉन्डेंसेज हैं जिसमें रिसिप्ट और इश्यूज हैं, रेफरेंसेज हैं, उनको आप कैसे स्कैन करेंगे, स्कैनिंग के तरीके क्या हो जाएंगे? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे PDF format in FTP client, PDF format in FTP client, PDF format in SFTP client और डी ऑप्शन हो जाएगा PDF format in FTPES client. तो किस तरीके से आप सेव और स्कैनिंग प्रोसेस कंप्लीट करेंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा बी हो जाएगा। किस फॉर्मेट में आप ये सेव कर रहे हैं? PDF format in FTP client, इस फॉर्मेट में आप इनको सेव कर रहे हैं। और स्कैनिंग के तरीके बताए गए हैं। सबसे पहले क्या बताया गया है? Notes are scanned in a single PDF, मतलब कि जितने भी नोट्स होंगे फाइल के उनको सिंगल पीडीएफ में स्कैन किया जाएगा। इफ पॉसिबल, अगर पॉसिबल हो तो क्या करना है, सिंगल पीडीएफ बनाएंगे। Otherwise notes can be scanned one by one, मतलब कि वन बाई वन उनको स्कैन करके और उनका नेमिंग करेंगे, नोमेनक्लेचर करेंगे। सेकंड पॉइंट में बताया गया है करस्पॉन्डेंसेज, रिसिप्ट्स और issued should be scanned one at a time as a single PDF, मतलब एक बार में करेंगे रिसिप्ट और इश्यूज को एक ही बार में सिंगल पीडीएफ बनाएंगे। और थर्ड में references should be scanned one at a time as a single PDF. और फोर्थ में issue should be scan one at a time as a single PDF. तो आप स्कैन कैसे करेंगे और सेव किस फॉर्मेट में करेंगे? सेव करने का फॉर्मेट है, आंसर में हमारा आ गया PDF format in FTP client में आप इसको स्टोर करेंगे, सेव करेंगे। और साथियों इनके फुल फॉर्म भी मैं आपको बता देता हूँ। Knowledge मंडली आपको बता रहा है एफटीपीएस का मतलब क्या हो रहा है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल सिक्योर, ये फुल फॉर्म हो रहा है। और एफटीपी का फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, एसएफटीपी का सिक्योर फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, और एफटीपीईएस का फुल फॉर्म हो जाएगा file transfer protocol over explicit SSL और टीएलएस। तो इस तरीके से इनके फुल फॉर्म भी बता दिए और किस प्रकार से स्कैनिंग करनी है और उनको किस फॉर्मेट में स्टोर करना है।
सिंगल पीडीएफ फॉर्मेट है उसको एफटीपी क्लाइंट में आप स्टोर करेंगे। नया सवाल देख लेते हैं 392। Which module provides the facility to upload files from FTP client to e-office server? कौन सा मॉड्यूल एफटीपी क्लाइंट से ई ऑफिस सर्वर पर फाइल अपलोड करने की सुविधा प्रदान करता है? तो ऑप्शन हमारे हो जाएंगे e office storage module, e office scanning module, e office migration module और डी ऑप्शन हो जाएगा ई ऑफिस पीडीएफ मॉड्यूल। कौन सा मॉड्यूल एफटीपी क्लाइंट से ई ऑफिस सर्वर पर फाइल अपलोड करने की सुविधा प्रदान करता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा ई ऑफिस माइग्रेशन मॉड्यूल। मतलब कि एफटीपी क्लाइंट से उसको ई ऑफिस सर्वर में ट्रांसफर करना है, फाइल को अपलोड करना है, तो यहाँ पर ई ऑफिस माइग्रेशन मॉड्यूल आपको अपनाना होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा e office migration module. Question देख लेते हैं 393। What are the points to be kept in mind while using e office migration module? E office migration module का उपयोग करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? ऑप्शन हमारे हो जाएंगे the scan document is identical in content to the original and not tampered. B option हो जाएगा to ensure the completeness of the scan documents. C option हो जाएगा compare to the original physical document in terms of the content and number of pages. और डी ऑप्शन हो जाएगा ऑल द अबव। सही उत्तर हमारा होगा D, all the above. Office migration module का उपयोग करते समय किन बातों का ध्यान रखना होगा? सबसे पहला है the scan document is identical in content to the original and not tampered. मतलब कि जो फिजिकल फाइल है उसके जैसा ही होना चाहिए, बिल्कुल कॉपी होनी चाहिए, आइडेंटिकल होना चाहिए, कोई बदलाव उसमें नहीं होना चाहिए, टेम्पर्ड वो नहीं होना चाहिए। ये पहली कंडीशन है। और दूसरा है to ensure the completeness of the scan documents, मतलब कि फिजिकल फाइल के सारे डॉक्यूमेंट हैं वो स्कैन किए जाएं, ऐसा नहीं है कि आधे अधूरे लेकर के और आपने अपलोड करने के लिए स्कैन कर लिए, ये कंप्लीटनेस होनी चाहिए। और सी में बताया गया है compare to the original physical document in terms of the content and number of pages. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको स्कैनिंग करने के बाद में कंपेयर करना होगा कि फिजिकल डॉक्यूमेंट हैं वो पूरे आ गए हैं और उनकी नंबरिंग है वो सेम दी गई है, ये भी आपको ख्याल रखना है, क्योंकि फिजिकल फाइल को आप ई ऑफिस में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आधे अधूरे या शॉर्ट फॉर्म में नहीं होने चाहिए। जो भी फिजिकल फाइलें हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट फॉर्म में अवेलेबल हो जानी चाहिए। ये माइग्रेशन मॉड्यूल है, आपको अपनाना होगा। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all the above. Dear friends, question पसंद आ रहे हैं तो अपने मित्रों को भी बताइए। नया सवाल देख लेते हैं 394।
Which rank officer will act as the nodal coordinator who will do the final verification of the digitized documents? किस रैंक का अधिकारी नोडल समन्वयक के रूप में कार्य करेगा जो डिजिटल दस्तावेजों का अंतिम सत्यापन करेगा? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे डिप्टी सेक्रेटरी और equivalent, above the deputy secretary, below the deputy secretary, joint secretary और इक्विवेलेंट। किस रैंक का अधिकारी नोडल समन्वयक के रूप में कार्य करेगा जो डिजिटल दस्तावेजों का अंतिम सत्यापन करेगा, यानी कि फाइनल वेरिफिकेशन करेगा, वो कौन सा अधिकारी होगा? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा डिप्टी सेक्रेटरी और इक्विवेलेंट, मतलब डीएस लेवल का अधिकारी होगा, डिप्टी सेक्रेटरी लेवल का अधिकारी होगा जो कि नोडल समन्वयक यानी कि नोडल कोऑर्डिनेटर बनाया जाएगा और वो फाइनल वेरिफिकेशन करेगा डॉक्यूमेंट्स के। सही उत्तर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा डिप्टी सेक्रेटरी और equivalent. Move to question number 395, e office digitization coordinator. तो ई ऑफिस digitization कोऑर्डिनेटर के क्या-क्या कार्य हो जाएंगे इसके बारे में, कोऑर्डिनेटर के बारे में कुछ बातें बताई गई हैं। सबसे पहला है should be of the rank of under secretary और इक्विवेलेंट। सेकंड है supervision of the scanning, digitization and integration activity. Third, verify that the documents in files records are not tampered, misplaced, removed during the process of scanning. और फोर्थ पॉइंट है verify the completeness of the scanned file with the physical file. E office डिजिटलीकरण समन्वयक के बारे में कौन से कथन सही हैं, उनमें से कौन से कथन ठीक हो जाएंगे? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे first, second and fourth, first, third and fourth, second, third and fourth, और डी ऑप्शन हो जाएगा first, second, third and fourth. तो ई ऑफिस digitization कोऑर्डिनेटर के कौन कौन से पॉइंट ठीक हो जाएंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all of the above. Should be rank of the under secretary, मतलब कि ये डीएस लेवल का अधिकारी होगा, डीएस या डीएस लेवल का अधिकारी होगा, ये कोऑर्डिनेटर बनाया जा सकता है। और इसका काम क्या हो जाएगा? Supervision of the scanning, digitization and integration activity. जो स्कैनिंग हो रही है या डिजिटाइजेशन हो रहा है उसको इंटीग्रेट करना, ये सभी कार्य हो जाएंगे। इसके साथ में verify that the documents in files और रिकॉर्ड्स आर नॉट टेम्पर्ड, ये भी वेरीफाई करना है, कोई टेम्परिंग तो नहीं हो रही है, मिसप्लेस तो नहीं हो रहे, रिमूव तो नहीं किए जा रहे हैं स्कैनिंग के टाइम पर फाइल के डॉक्यूमेंट है वो कहीं पर टेम्परिंग, मिसप्लेस्ड और रिमूव तो नहीं हो गए हैं। और सबसे लास्ट में verify the completeness of the scanned file with the physical file. इनको कंप्लीटनेस के लिए डीएस लेवल का अधिकारी है, कोऑर्डिनेटर का काम करेगा और ये भी बताएगा कि फिजिकल फाइल में जो डॉक्यूमेंट दिए गए हैं उनकी सॉफ्ट कॉपी बना ली गई है। सही उत्तर हमारा हो जाएगा डी हो जाएगा all of the above are the functions of the coordinator.
क्वेश्चन देख लेते हैं 396। Which is the committee that gives overall direction and leadership to the implementation of e-office, which is advisory in nature, should be constituted in such a way that it includes all the implementing divisions and key stakeholders. वह कौन सी समिति है जो ई ऑफिस के कार्यान्वयन को समग्र दिशा और नेतृत्व देती है, जो प्रकृति में सलाहकार है, का गठन इस तरह किया जाना चाहिए कि इसमें सभी कार्यान्वयन प्रभाग और प्रमुख हितधारक शामिल हों। मतलब कि वो कौन सी कमेटी बनाई जाए जिसमें ई ऑफिस के कार्यान्वयन को समग्र दिशा दी जाती है और नेतृत्व प्रदान किया जाता है, परंतु इसकी प्रकृति कैसी होनी चाहिए, सलाहकार होनी चाहिए और इसका गठन इस प्रकार से किया जाए कि सभी कार्यान्वयन प्रभाग के प्रमुख हों और प्रमुख हितधारक शामिल किए जाए, तो वो कौन सी कमेटी बनाई जाएगी? हमारे ऑप्शन हो जाएंगे project steering committee PSC, department nodal officer DNO, nodal coordinators NC, project implementation committee PIC। कौन सी कमेटी में ये सभी चीजें हो जाएंगी? हमारा सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा ए हो जाएगा, प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी के ये कार्य हो जाएंगे। प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी है वो ई ऑफिस के कार्यान्वयन के लिए समग्र दिशा निर्देश और नेतृत्व प्रदान करेगी, परंतु इसकी प्रकृति कैसी होगी, सलाहकार होगी और इसका गठन इस प्रकार से किया जाएगा कि सभी कार्यान्वयन प्रभाग और प्रमुख हितधारक इसमें शामिल हो जाएंगे, तो वो कमेटी तैयार होगी, पीएससी तैयार होगी। पीएससी का मतलब प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी। नया सवाल देख लेते हैं 397। The PSC can be constituted as follows. तो पीएससी में कौन-कौन लोग होंगे, किस प्रकार से बनाई जा सकती है, उसका संगठन किस प्रकार का होगा, पॉइंट देख लेते हैं। Secretary of the line ministry department chairman, nodal officer, joint secretary level, member secretary. और थर्ड पॉइंट है heads of the units, bureau, division, wing, section, desk. Fourth point में डायरेक्टर जनरल, एनआईसी और डेजिग्नेटेड डीएआरपीजी ऑफिशियल। और फिफ्थ पॉइंट में NIC, HOD of the ministry department. PSC का गठन उपयुक्त तरीके से किया जा सकता है। कौन-कौन से हो सकते हैं पीएससी में? First, second, third and fourth, first, third, fourth and fifth, first, second, third, fourth and fifth, first, second, third and fifth. तो कौन शामिल हो जाएंगे पीएससी में, कौन कौन होंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा, सभी ठीक है, first, second, third, fourth and fifth. यहाँ पर मैं आपकी कोई परीक्षा नहीं ले रहा हूं, आपको ज्यादा से ज्यादा ज्ञान देने के लिए, नॉलेज देने के लिए ऑल ऑफ द अबव यहाँ पर लाया जा रहा है। इसमें बीच-बीच में छोटे क्वेश्चन बना करके आपसे पूछ लिया जा सकता है। तो पीएससी में कौन-कौन होंगे, उसका कॉन्स्टिट्यूशन किस तरीके से होगा। Secretary of the line ministry department वो चेयरमैन होंगे, जो भी डिपार्टमेंट में ई ऑफिस तैयार किया जा रहा है उसका सेक्रेटरी है, चेयरमैन होगा। और नोडल ऑफिसर कौन होगा, जॉइंट सेक्रेटरी लेवल का मेंबर सेक्रेटरी बनाया जाएगा। हेड ऑफ द यूनिट जिस यूनिट में ये ई ऑफिस बना रहे हैं, जैसे ब्यूरो है, डिवीजन है, विंग है, सेक्शन है, डेस्क है, तो वो भी शामिल किया जाएगा। डायरेक्टर जनरल एनआईसी, क्योंकि ये एनआईसी के अंदर ई ऑफिस तैयार किया जाता है, और डेजिग्नेटेड डीएआरपीजी ऑफिशियल है वो एनआईसी के द्वारा नियुक्त किया जाता है। NIC HOD of the ministry department, जो भी एनआईसी का एचओडी बनाया गया है मिनिस्ट्री में, डिपार्टमेंट में, वो भी मेंबर के रूप में शामिल होंगे। तो इस तरीके से पीएससी है वो तैयार की जाएगी। सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा, all of the above. Question देख लेते हैं 398, which committee will have the following functions. यहाँ पर कुछ फंक्शन बताए गए हैं। पहला है setting the scope, long term goals and targets, provide project oversight, direction and guidance as needed for the overall implementation of the project, transition to e-office in the defined time frame, ensuring the absorption and sustainability of the project, और थर्ड हो जाएगा बजट एलोकेशन एंड अप्रूवल। तो ये सभी कार्य किस समिति के हो जाएंगे, किस समिति के उपयुक्त कार्य होंगे? Project steering committee, PSC, department nodal officer DNO, nodal coordinators NC और प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन कमेटी पीआईसी। किसके कार्य हो जाएंगे? सही उत्तर हमारा हो जाएगा ई हो जाएगा प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी, मतलब पीएससी के ये कार्य हो जाएंगे। Setting the scope, long term goals and targets, ये कार्य हो जाएंगे पीएससी के। साथ में provide projects oversight, direction, guidance as needed for the overall implementation of the project, और transition to e office in the defined time frame, मतलब कि जो ट्रांजिशन टाइम पीरियड है उसको डिफाइन किया गया है। Ensuring the absorption and sustainability of the project, ये भी उसका काम हो जाएगा। और बजट एलोकेशन एंड अप्रूवल्स है, ये भी पीएससी के कार्य हो जाएंगे। तो ये सभी कार्य हैं वो किसके हो जाएंगे? पीएससी के हो जाएंगे, यानी कि प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी के हो जाएंगे। क्वेश्चन देख लेते हैं 399, which committee will have the following functions. तो यहाँ कुछ फंक्शन आगे और बताए गए हैं। Allocation of the required resources for the smooth implementation, man power, ICT infrastructure. और सेकंड पॉइंट है decision of the model and approach for transition to e office, transition strategy and time table and finalization of digitization strategy framework. और थर्ड है digitization time table and model of digitization in house, outsource और मिक्स्ड। किस समिति के उपयुक्त कार्य होंगे? Departmental nodal officer DNO, nodal coordinator NC, project steering committee PSC, और डी ऑप्शन हो जाएगा प्रोजेक्ट इंप्लीमेंटेशन कमेटी पीआईसी।
सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा project steering committee. Project steering committee क्या होती है, क्यों बनाई जाती है, क्या कॉन्स्टिट्यूशन होता है और क्या-क्या कार्य होते हैं। तो किसी भी कमेटी के छोटे कार्य नहीं होते, एक क्वेश्चन में सबको समेटना मुश्किल हो जाता है। इससे पहले भी पीएससी के फंक्शन में क्वेश्चन में लाया, अभी भी क्वेश्चन में वही कार्य आ गए, मतलब कि और दूसरे कार्य क्या हो सकते हैं पीएससी के। तो allocation of the required resources for the smooth implementation, ये उसका कार्य हो जाएगा। मैन पावर अवेलेबल करवाना, आईसीटी इंफ्रास्ट्रक्चर देना, साथ में decision of the model and approach for transition to e office ये दिया जाएगा। और ट्रांजिशन स्ट्रेटजी क्या होगी, एक से दूसरे में बदलाव के लिए क्या प्लानिंग आपकी होगी, टाइम टेबल क्या होगा, finalisation of the digitization strategy framework है ये तैयार किया जाएगा। और थर्ड में बताया गया है digitization time table and module of digitization, कौन सा मॉड्यूल अडॉप्ट किया जाएगा, इन हाउस होगा, आउटसोर्स होगा या मिक्स्ड होगा, ये सब चीजें किसके कार्य हो जाएंगे, पीएससी के कार्य हो जाएंगे। सही उत्तर हमारा हो जाएगा सी हो जाएगा प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी। और साथियों मैनुअल ऑन OFFICE PROCEDURE यानी कि डिजिटाइजेशन और ई ऑफिस पर आधारित क्वेश्चन सीरीज का अंतिम क्वेश्चन देख लेते हैं 400। Which committee will have the following functions, तो कुछ फंक्शन फिर से बताए गए हैं। Ensure meeting the legal requirements of e office, compliance to open storage formats, prescribed e governance standards, IT Act 2000 and its amendment. और सेकंड पॉइंट है regular review of project deliverables and enforcement for smooth implementation. यहाँ पर बताया गया है, ए में बताया every 15 days for the first 3 month, every 30 days for 3 to 6 months. और सी पॉइंट में बताया गया है every 45 days beyond the first 6 months. किस समिति के उपयुक्त कार्य हो जाएंगे, डीएनओ के, पीएसी के, एनसी के, पीआईसी के, किसके कार्य हो जाएंगे ये? सही उत्तर हमारा हो जाएगा यहाँ पर बी हो जाएगा, पीएसी के ये सभी कार्य फिर से हो जाएंगे। Ensure meeting the legal requirement of e office, जो लीगल रिक्वायरमेंट है उनको भी ध्यान रखना है। Compliance to open storage, open storage को भी कंप्लायंस करना है। और formats prescribed e governance standards हैं उनको भी ख्याल रखना है। आईटी एक्ट को भी ख्याल रखना है, क्या ये चीज़ों को अपलोड किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, और कोई बदलाव हुए हैं आईटी एक्ट के तहत तो ई ऑफिस में वो डॉक्यूमेंट रखने या नहीं रखने आईटी एक्ट के तहत। इसके साथ में regular review of project deliverables and enforcement for smooth implementation, तो इसके लिए रेगुलर रिव्यू भी किया जाएगा, यहाँ पर बार बार उसको देखा भी जाएगा।
इसमें कंडीशन बताई गई है, पहले तीन महीने का प्रोजेक्ट है तो पहले तीन महीने में पंद्रह पंद्रह दिन में रिव्यू होना चाहिए। उसके बाद में तीन महीने से और छह महीने तक तीस दिनों के अंदर रिव्यू मीटिंग हो जानी चाहिए और छह महीने के बाद में क्या हो जाएगा, पैंतालीस दिन के बाद में मीटिंग हो जानी चाहिए। तो ये भी आपको ध्यान रखना, ये टाइम फ्रेम पर भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर तीन महीने के अंदर कोई प्रोजेक्ट चल रहा है तो उसको पंद्रह पंद्रह दिनों में रिव्यू कमेटी की मीटिंग होगी। इसके बाद में तीन से छह महीने में तीस दिन का होगा और छह महीने के बाद में क्या हो जाएगा, पैंतालीस दिन के बाद में रिव्यू मीटिंग होगी। सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा बी हो जाएगा, प्रोजेक्ट स्टीयरिंग कमेटी के ये सभी कार्य हो जाएंगे। इस तरीके से फ्रेंड्स OFFICE PROCEDURE Part 20 के अंतिम क्वेश्चन तक हम पहुंच गए हैं और अभी तक हमने 400 क्वेश्चन हैं OFFICE PROCEDURE पर कर लिए हैं। ये क्वेश्चंस हैं पुरानी परीक्षा में भर भर के पूछे गए थे और अभी भी आने वाली परीक्षा में आपसे पूछे जाएंगे, जैसे कि principal, vice principal, AC, DC, LDC, UDC, OS, ASO, SO, finance officer in KVS, NVS, EMRS, UPSC, SSC and other departmental examinations. साथियों, Knowledge मंडली ने आपके सिलेबस को चारों ओर से घेरने के लिए बवंडर प्लान बनाया हुआ है, जिसमें सर्विस रूल्स हैं, एकेडमिक पार्ट और पेपर का जनरल पार्ट भी करवाया जा रहा है। अगर आपने बवंडर प्लान के सारे वीडियो नहीं देखे हैं तो जरूर देखिए और अपने सिलेक्शन को एक नई दिशा दीजिए। आज के क्वेश्चन पसंद आए हैं तो लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बहुत ही जरूरी है, क्योंकि Knowledge मंडली is the right choice. Thank you very much.